हलो एब्रीवन आपके साथ कोछ मेकप हैक्स पी शेयर करूंगे अगर आपको यह मेकप लुक पसंद आता है तो इसको लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें तो आईए बेना किसी देरी के मेकप को स्टार्ट करते हैं सकीन केर हो या फिर मेकपा हो अपनी सकीन को पहले अच्छे से क्लीन कर ले मैं यह बेट पास्वाइट फ़स कर रहे हैं source यहां मैं अपना फास्ट हैक शेयर करियो गाइस यहां पर मैंने अपना मॉश्राइजर लिया है जो भी आपना मॉश्राइजर यूज़ करते हैं उसके इन अपर कुछ रिख्विड हाइलेटर के मिला दिया है जिसे कि जब मैं अपने फेस्पेस को अपलाई करूगी तो जैसे कि आप देख रहे है मेरा बेस यहां पर काफी अच्छा सेट हो गया है किसी भी मेकप को करने से पहले प्राइम करना ना भूलें यहां मैं अपने टी जोन एडिया पर प्राइमर यूज़ कर रही हूँ और मैं यहां पर यूज़ कर रही हूँ अपने कैंसल आउट कर अब बारी है मेरे फेवरेट फांडेशन की मेवली इन फिट मी फांडेशन इंदी शेड बन टुन्टी है वाम न्यूड मैं जहां रहती हूँ वहाँ पाटी का ना बैन है अगर आप लोग न्यूएर पाटी में जा रहे हैं और ये लूग ग्रेट करते हैं तो मुझे इंस्टा हैंडल पर टैक करना नाम भूले मेरा इंस्टा हैंडल है चेंज एक्स्प्रेस फांडेशन के अंदर भी आप लिक्विट हालेटर मिक्स करके लगा सकते हैं वह भी आपको सेम फिनिश देगा जैसे कि अभी मुझे मुझे मॉश्राइजर के साथ मिली अंडर आइस को हाइलाइट करने के लिए मैं अपने यहाँ पर कंसिलर यूज कर रहे हूं जो कि मेरी स्किन टोन से थोड़ा साथ लाइट है कि अच्छा अच्छा फिनिश आपको देता है यहाँ पर मैं अपना हैक नमबर टू बताऊंगी फ्रेंड्स अगर आप ब्राउन शेड यूज करते हैं अपने आइस के लिए या फिर लाइट ब्राउन डाउन जो भी आपका शेड है तो अपने आइस के ओकर आप कंसिलर ना लगा है यहाँ पर मैं अपना आई मेकप के लिए यूज कर हुए एक लाइट ब्राउन शेड जिसको मैं अपने क्रीज एरिया पर लगाया है और एक डाग ब्राउन आईशेडो लेके अपने आउटर कॉर्नर्स पर लगाया है सेम डाग ब्राउन आईशेडो लेके मैं अपने लोवर लाश लाइन पर लगाऊंगी ग्लीटर्स के लिए मैं यूज करें यहां पर स्विस्टी का लिक्विड ग्लीटर यह शेड है जीरो सेवें आई थिंग शेंपेंग मैं इसे फर्स टाइम यूज करें तो मुझे काफी अच्छा लगा इसमें काफी सारे शेड्स पी अबलेवल आपको इजी लिएमेजन प मैंने प्रोड़क्त हलका ही लिया और अविससे मैं अपने रिंग फिंगर की हैल्प से ब्लेंड कर रही हूं कुछ इस तरीके से इसकी एजेस को खतम करने के लिए मैं आपर सेम लाइट ब्राउन आइशेडो लेती हूं और इसको अपनी क्रीज अरिया पर ब्रेंड करें हूं है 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 नमर थी के लिए फ्रेंड सी एक कॉंपैट पाउडर है जो कि मेरी स्किन टों से काफी ज़दा डाकर शेड में है तो इसको मैं अज़ा ब्राउंजेगर भी यूज करती हूं या फिर अपने आइशेडो की तरह पर आप इससे यूज कर सकते हैं अब मैं यहां पर मॉन डस्ट ग्लीटर्स लेकर अपने आइस पर अपलाई करूंगी इंदी सेंटर काफी ब्यूटिफुल शेड है गाइस और यह पैलेट भी काफी काम किया अगर आपको इसका फुल रिवीज चेहिए तो मैं लिंक नीचे दे दूंग इस पर मैंने फुल तुटोरियल बनाया है ब्लू हेवन का इंटेंस कोल काजल है यह मैं अपनी वाटर लाइन पर अपलाई करूंगी और अपने अपर वाटर लाइन पे भी इसको मैं यूज करूंगी अब ब्रॉंजिंग कर लेते हैं ताकि वो रेडी होजा मस्कारा के लिए यहां पर मैं मस्कारा यूज करें अपना फेवरेट मेबलीन सुपर हाइक परकल मस्कारा यह वाटर पूफ नहीं है आप चाहें तो वाटर पूफ भी ले सकते हैं या फिर आगर आप फॉल्सिस यूज कर रही हूँ काफी अच्छा शेड है यह आई तिक डस्की शेड है अगर मेरे कॉम्पलेक्शन के अगर आप है तो आप भी इस सरीके से हैक यह कर सकते हैं इस लुक के लिए मैंने कंटॉरिंग थोड़ी हार्ड रखी है ब्लशर के लिए मैं यूज कर रहे हूँ यहां पर यह ओरेंज बीची ब्लशर काफी बुटिफुल शेड है यह तो अपने एपल आफ चीक्स पे मैं लगा रही हूँ कुछ इस सरीके से मैं अपने नोस पर भी लगाती हूँ थोड़ा सा चीन एरिया पर जिससे कि एक आच्छा सा मुझे लुक मिले मेकप हो गया है डन अब यूज करते हैं अपना हाइलाइटर फेवरेट पार्ट है यह मेरा काफी अच्छे सा हाइलाइटर लगा है क्योंकि एक पार्टी लुक होने वाला है हाइलेट करना ना भूल है अपने ब्रो एरियास को और अपने इनर कॉर्णर को ओफ कैमरा मैंने अपने आइब्रो सेट कर लिए थे सैटिंग स्प्रे की हेल्ब से मेकप को जली से सेट कर ले थे है कि लिए मैं या पर यूज कर रही हूँ एक ब्यूटिफुल सा एपल रेड कलर यह मैंने ऑफ-लाइन करीदा था अगर यह हो गया मेरा मेकप डन और मैं अपने आउट्फिट और अपना हेस्टेल चेंज करके आती हूँ आप लोगों को यह लोग कैसा लगा प्लीज मुझे कमेंट के सेक्शन में जरूर बताएं और किस तरीके के वीडियोस आप लोग देखना चाहते है मेरे चैनल पर तो प्लीज मुझे जरूर बताएं या सभी प्रोड़क्स के लिंक्स में डिस्क्रूशन में में मेंशन कर दोंगी आई होब आप लोगों को मेरे सारे ब्यूटी हैक्स भी पसंद आये होंगे ओके फ्रेंट्स इस वीडियो में इतना ही स्टेश सेफ और विशिग वारी हैपी दियो यह कर दो लोगों. तर विए अड़ुिंग लुट ही पसमें आप लिए लुटाएं सबस्यों कर दो से लिए, एक लिएगे लूएएं अभरे, टेस वीज़गे देपे हो वारी हो पिएटे लीज़रे, अपीए कि अटेंगा, कि दो अटेंगा, कि नहा है, कि अखिए और छोती हुआ।